हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हम 23 अक्टूबर 2020 की नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट की जो worksheet है हमारे पास 48 नंबर की, इसको हम डिस्कस करेंगे। और ये worksheet किस टॉपिक के बारे में है? कलेक्शन ऑफ डाटा। तो बच्चों आपको जानते हैं, आप लोग जानते हैं कि कलेक्शन ऑफ डाटा होता क्या है। Okay, so children, you must have observe your teacher recording the attendance of students in your class every day. आपने देखा है ना बच्चों कि जब भी आप स्कूल जाते हो तो फर्स्ट पीरियड में क्या होता है कि आपके जो क्लास टीचर होते हैं वो क्या करते हैं, आपकी अटेंडेंस लेते हैं। और जब आप अटेंडेंस लेते हैं वो तो उनके पास कैसा रिकॉर्ड होता है, एक अटेंडेंस रजिस्टर होता है जहाँ पे आप सभी बच्चों के नेम लिखे होते हैं और आपकी डेली की अटेंडेंस जो है वो वहाँ पे काउंट होती है। तो ये एक क्या है, एक रिकॉर्ड बना हुआ है। ओके, या फिर अगर हम और एग्जाम्पल लें, और recording marks obtained by you after every test और एग्जामिनेशन। आप जब भी एग्जामिनेशन में स्कोर करते हो, आपके जो भी मार्क्स आते हैं तो उनका भी तो वो रिकॉर्ड बनाते हैं ना। तो ये सब क्या होते हैं, रिकॉर्ड होते हैं। Similarly you must have also seen a cricket score board. तो इसी तरीके से आपने बच्चों क्रिकेट का स्कोर बोर्ड भी देखा होगा। देखा है ना आपने क्रिकेट का स्कोर बोर्ड, वहाँ पे क्या क्या लिखा होता है? क्या वहाँ पर सिर्फ ये लिखा होता है कि कौन सा प्लेयर खेल रहा है या फिर कौन जीत रहा है, क्या कितने बॉल है? नहीं ना, वहाँ पर क्या होता है कि कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, उसके अलावा भी अदर इंफॉर्मेशंस होती हैं जो बहुत यूज़फुल होती हैं। Okay, one such score board has been illustrated here. तो उसी तरीके से यहाँ पर एक स्कोर बोर्ड और है, ये देखिए आपके पास यहाँ पे ये शो किया हुआ है। अब इस स्कोर बोर्ड में हमारे पास क्या है, नेम ऑफ बॉलर। यहाँ पे आपके पास फर्स्ट कॉलम में है नेम ऑफ बॉलर। देखिए बच्चे, जो भी आपके पास यहाँ पे बॉलर है, जो भी क्रिकेट प्ले कर रहे हैं, तो उनके नेम क्या क्या है, A B C and D. अब ये जो आपके पास बॉलर है, इन्होंने कितने ओवर्स प्ले किए हैं, इसका मतलब ये है कि इन्होंने कितनी बॉल जो है वो थ्रो की है। तो बच्चा आपको पता है कि एक ओवर में कितनी बॉल होती हैं, सिक्स बॉल होती हैं। तो यहाँ पर ये कितने ओवर्स हैं, हर एक प्लेयर ने, हर एक बॉलर ने कितने ओवर्स लिए हैं, टेन ओवर लिए हैं। तो आपके पास अगर आप यहाँ से ये देखना चाहो कि हर एक बॉलर ने कितनी जो बॉल्स हैं वो थ्रो की है, तो आप वो भी यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे कि जो भी आपके पास नंबर ऑफ ओवर्स दिए हुए हैं आप उसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो, सो आपके पास नंबर ऑफ बॉल्स आ जाएंगे। तो ये भी आप कर सकते हो। उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हो थर्ड कॉलम है आपके पास मेडन ओवर। मेडन ओवर बच्चों आपके पास वो वाला ओवर होता है जिसमें कि जो आपके पास बॉलर होता है, मान लीजिए उसने एक ओवर मेडन ओवर दे दिया। मेडन का मतलब ये हुआ कि उसने जितनी भी बॉल्स थ्रो की हैं उनमें से एक ओवर यानी कि सिक्स बॉल ऐसी थी जिनमें कोई भी रन नहीं लिया गया है बैट्समैन के थ्रू। तो जब कोई भी रन जो है बैट्समैन नहीं लेता है तो वो किस में आ जाता है, मेडन ओवर में आ जाता है।
और उसके अलावा अगर वो रन ले रहा है तो कितने रन ले रहा है, तो वो आपके पास इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है फोर्थ कॉलम से, रन गिवन, यानी कि जो बॉलर है उसने कितने रन दिए और रन देने के अलावा उसने कितने विकेट लिए, यानी कि कितने बैट्समैन को उसने आउट किया, तो वो आपको फिफ्थ कॉलम से इंफॉर्मेशन देखने को मिल रही है। अगर बच्चा आपसे मैं यहाँ पे ये कहूँ कि आप क्या मुझे बता सकते हैं कि जो सी आपके पास बॉलर है, सी नेम वाला जो बॉलर है उसने कितने बैट्समैन को आउट किया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो विकेट टेकन में, विकेट टेकन में आप देखो सी के सामने वाली ये लाइन जो है ये कहाँ पर आती है, वन पर आती है। That means जो सी बॉलर है उसने कितने विकेट लिए हैं, वन विकेट लिया है। That means उसने एक बैटमैन को क्या किया है, आउट किया है। तो ये कॉन्सेप्ट हमारे पास हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास कॉन्सेप्ट होता है, you know that in game of cricket the information recorded in scoreboard is not simply about who won and who lost. जैसे कि अभी अभी मैंने आपको बताया था कि जो स्कोर बोर्ड होता है उसमें सिर्फ ऐसा कुछ नहीं होता कि कौन जीता है, हु वन, हु लॉस्ट, कि कौन हारा है। In score board you will also find some equally important information about the game. तो उसमें आपके पास क्या होता है, अदर इंफॉर्मेशन भी आपको देखने को मिलती है। जैसे कि for an example, for instance, you may find out the time taken and number of balls faced by the highest run scorer. कि आप यहाँ से जो भी आपके पास हाईएस्ट रन स्कोरर होता है उसके थ्रू जो भी टाइम लिया गया होता है कि उसने कितना टाइम लिया या उसने कितनी बॉल्स प्ले की, आप ये भी यहाँ पर चेक कर सकते हो। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि बेटा कोई प्लेयर तो ऐसा होता है कि जो क्या करता है, सिक्स वगैरह जो है वो जल्दी जल्दी गेन करता है और फिर उसके बाद बहुत अच्छे रन बना लेता है। लेकिन कोई प्लेयर ऐसा भी होता है जो बस पिच पर इधर उधर भाग कर ही स्कोर कर पाता है, लाइक उसने वन रन ले लिया, टू रन ले लिया, तो अगर वो मान लीजिए एक बहुत बड़ा स्कोर बना रहा है तो उसको बहुत टाइम लगेगा ना। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन भी आप स्कोर बोर्ड से देख सकते हैं। सो दीज फैक्ट्स और फिगर्स which are numerical और otherwise collected with a definite purpose are called data. तो यहाँ पर बच्चों कह रहे हैं कि ये जो भी आपके पास फैक्ट्स होते हैं या फिर जो भी आपके पास फिगर्स होती हैं, जो भी आपके पास यहाँ पर कॉन्सेप्ट होते हैं, ये कैसे होते हैं, न्यूमेरिकल भी हो सकते हैं, that means ये आपके पास नंबर के फॉर्म में भी हो सकते हैं। जैसे कि आपसे ये कहा जाए कि 48 ऐसे जो घर है जिनके अंदर क्या है, लाइट्स हैं, तो आपको ये जो इन्फॉर्मेशन मिली वो कैसे मिल रही है, न्यूमेरिक, मतलब आपको काउंटिंग मिल रही है, नंबर मिल रहे हैं उन हाउसेज की जिनमें लाइट नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है।
और otherwise collected with a definite purpose, जिनको हम एक डेफिनेट पर्पज़ के लिए कलेक्ट कर रहे हैं, यानी कि हमारा कोई एम है, एक मेन हमारे पास टारगेट है, एक पर्पज है, एम है, जिसकी वजह से हम ये डाटा जो है कैलकुलेट कर रहे हैं, हम ये जो इंफॉर्मेशन जो है वो कैलकुलेट कर रहे हैं। तो इस टाइप की जो भी इंफॉर्मेशन होती है ये क्या कहलाती है हमारे पास, डाटा। ओके बच्चा, ये क्या कहलाएगी, data. It means a data is collection of numbers gather to give information. तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम बहुत सारे डाटा जो है वो कलेक्ट कर लेते हैं तो उन डाटा से, उस कलेक्शन से हमें क्या मिलती है, इंफॉर्मेशन मिलती है। ओके बच्चा, तो डाटा का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। तो डाटा हमारे पास क्या होता है कि अगर हम किसी एक डेफिनेट पर्पज के लिए इंफॉर्मेशंस को कलेक्ट कर रहे हैं, ओके, तो जो भी हम इंफॉर्मेशंस को कलेक्ट करते हैं तो वो हमारे लिए क्या कहलाती है, डाटा कहलाती है। अब आता है कॉन्सेप्ट कि भाई आप डाटा तो कलेक्शन कर रहे हो, that means like you are working as a survey, आप एक सर्वे की तरह यहाँ पे काम कर रहे हो, तो उस कंडीशन में ये आपका मैथ्स की कौन सी ब्रांच में आएगा, भाई आपका अलजेब्रा में आएगा या न्यूमेरिक मैथ्स में आएगा या फिर आपका ये ज्योमेट्री पोर्शन में आएगा, मतलब मैथ्स की कौन सी ब्रांच के अंदर आप स्टडी इसको करते हैं। सो कॉन्सेप्ट हमारे पास हो जाता है the extraction of meaningful information, कि यहाँ पर जो भी हम मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन लेते हैं, कलेक्शन हम ये जो करते हैं, is studied in a branch of mathematics called statistics. इसे हम स्टैटिस्टिक्स जो ब्रांच है उसके अंदर डिस्कस करते हैं ये पॉइंट्स। ठीक है बच्चा, स्टैटिस्टिक्स ब्रांच के अंदर हम इनको करते हैं। In your next day, in your day to day life you must have seen several kinds of tables consisting of numbers, figures, names etcetera. भाई आपकी जो डेली लाइफ होती है उसमें आप बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे देख सकते हो जिसमें आपके पास टेबल्स मिले और वो टेबल आपको किस तरह की इंफॉर्मेशन दे, भाई वो टेबल आपकी नंबर्स के फॉर्म में भी हो सकती है या फिर कुछ फिगर के फॉर्म में भी हो सकती है या जनरली नेम ही हो सकते हैं। जैसे नेम ये मान लीजिए ये कह दिया जाए कि आपकी क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सबके नेम की एक लिस्ट बनाओ, तो वो भी तो हमारे पास एक डाटा हो गया है ना। तो ये हमारे पास क्या हो जाती है, इस टाइप की हमारे पास ये टेबल्स होती है। These table provide us data, in table से हमें डाटा मिल जाता है। Let's do some activities to improve our understanding about collection of data. तो भाई अब हमारे पास बच्चा यहाँ पे कलेक्शन ऑफ डाटा का कॉन्सेप्ट तो हो गया। अब इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से स्टडी करने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ एक्टिविटीज़ कर लेते हैं जिसमें हमारे पास यहाँ पे टू एक्टिविटीज़ है। So activity number one.
Construct a table by collecting the data of height in centimeter of any 20 students of your class. यहाँ पे आपको क्या करना है, एक टेबल बनाना है और उस टेबल में आपको आपकी क्लास के 20 स्टूडेंट्स की हाइट जो है वो यहाँ पर मेंशन करनी है। ओके, 20 स्टूडेंट्स की हाइट। तो उसके लिए जो आप टेबल बनाएंगे उसका फर्स्ट कॉलम होगा आपके पास name of student and second column होगा हमारे पास क्या, हाइट। ओके बच्चा, तो फर्स्ट कॉलम में जैसे आपके पास कोई भी बच्चा है आपकी क्लास में, लाइक मैं यहाँ पे क्या देती हूँ कि राहुल है। ओके, तो आप यहाँ पर फर्स्ट कॉलम में राहुल का नेम लिखेंगे और राहुल की जो हाइट है लाइक 155 सेंटीमीटर वो आप यहाँ मेंशन कर देंगे। ऐसे ही सेकंड डेटा ले लेते हैं, suppose second data is for Rita and Rita की जो हाइट क्या है वो 160 सेंटीमीटर है। सो, आपको इस तरीके से 20 स्टूडेंट्स की आपको यहाँ पर हाइट्स जो है वो मेंशन करनी है। तो कर पाएंगे ये काम, है ना, कोई आसान काम तो है ये, डिफ़िकल्ट तो है नहीं। तो इसके बाद हम देखते हैं activity number 2। Construct a table by collecting the data of number of absentees during the your online class in last 1 week. अब यहाँ पे आपको क्या करना है बच्चा कि आपको लास्ट वीक में, ओके, लास्ट 1 वीक में आपकी जो ऑनलाइन क्लास चलती है उस ऑनलाइन क्लास में जो भी बच्चे जो है एब्सेंट रहते हैं उन सभी एब्सेंट स्टूडेंट्स की आपको एक लिस्ट बनानी है। तो अगर मान लीजिए आपसे आज कहा जा रहा है ये काम, तो आप कहाँ से स्टार्ट करेंगे, एक वीक की बात कर रहे हैं तो आप मंडे से स्टार्ट करेंगे और नेक्स्ट डे आप क्या ले लेंगे, ट्यूसडे। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर किसकी, मंडे की। तो सबसे पहले आप मंडे देखिए, मंडे में आपके पास कॉन्सेप्ट क्या है कि आपको नंबर ऑफ एब्सेंटी स्टूडेंट चाहिए। तो क्या आप पुराना जो रिकॉर्ड है वो अपने आप मेंटेन कर सकते हो? नहीं ना। उसके लिए क्या करना होगा, आपको हेल्प लेनी पड़ेगी। किसकी, आपके टीचर की। आपके टीचर से आप हेल्प लेंगे और उनके रिकॉर्ड में चेक करेंगे कि कौन बच्चा एब्सेंट था और कौन बच्चा प्रेजेंट था। तो वहाँ से आप नंबर ऑफ एब्सेंटी स्टूडेंट्स जो है वो काउंट कर सकते हैं और यहाँ मेंशन कर देंगे। लाइक आपने जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पे काउंट किए हैं, हम उनको कह देते हैं कि वो कितने हैं, 3 है मंडे वाले दिन। सिमिलरली अब हम बात करते हैं ट्यूसडे वाले दिन। तो ट्यूसडे वाले दिन हम क्या कहते हैं, 4 है। ओके बच्चा, तो यहाँ पर हमारे पास दो एक्टिविटीज़ हमने की है, फर्स्ट एक्टिविटी और सेकंड एक्टिविटी। तो इनसे हमें यहाँ पर कॉन्सेप्ट हमें क्या मिलता है, मतलब क्या हमारे पास यहाँ पर समझने लायक कॉन्सेप्ट है। So in first activity the information was collected by yourself with a definite objective in your mind. कि जो आपकी फर्स्ट एक्टिविटी आपने की है उसमें क्या किया है, आपने किसी की हेल्प नहीं ली, आपने खुद सोचा, अपने काम को खुद किया, अपने माइंड को खुद यूज़ किया, आपने किसी की हेल्प नहीं ली, ना आपने कोई पुराना रिकॉर्ड चेक किया। तो इस टाइप का जो आपके पास डाटा होता है, the data obtained in this way is called primary data. इस टाइप का जो डाटा होता है आप उसको क्या बोलते हैं, प्राइमरी डाटा बोलते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए आप खुद का दिमाग नहीं चला पा रहे हैं तो आप क्या करेंगे, आप पुराने रिकॉर्ड में से अपना जो है हेल्प लेंगे और अपना डेटा जो है वो कंप्लीट करेंगे। लाइक like जो हम यहाँ पर बात कर रहे थे किसकी, कि नंबर ऑफ एब्सेंटी स्टूडेंट्स की, तो उसमें आपने जो इंफॉर्मेशन ली वो आपने कहाँ से ली, अपने स्कूल रिकॉर्ड से ली। Okay, so in second activity you can gather the information from the available school record which already had the information, कि आपने अपने स्कूल रिकॉर्ड से अपने टीचर की हेल्प लेके इंफॉर्मेशन वहाँ से देखी और उसमें से आपने फिल्टर कर ली जो आपको चाहिए थी। दैट मीन्स आपने वहाँ से नंबर ऑफ एब्सेंटीज जो है वो यहाँ पर काउंट कर लिए। So the data obtained in this way is called secondary data. हम इस टाइप की डेटा को क्या बोलते हैं, सेकेंडरी डाटा। जहाँ आप अपना खुद का माइंड यूज़ कर रहे हैं that is your primary data, और जहां आप खुद का माइंड यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप दूसरे के रिकॉर्ड में से चेक कर रहे हैं और फिर अपना डेटा यहाँ पे बना रहे हैं, तो वो आपके पास क्या हो जाएगा, सेकेंडरी डाटा। तो इन सब कॉन्सेप्ट के बाद हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको हम देखते हैं। So first question, give two examples of data that you can collect from your day to day life. आपको यहाँ पर कुछ ऐसे डाटा जो है आपको डेली लाइफ से आपको लिखने हैं जो आप अपनी लाइफ में देखते हो। तो बहुत सारे आपके पास एग्जाम्पल हैं, लाइक नंबर वन हम ये कह सकते हैं number of hospitals in our area. हमारे एरिया में जो भी हॉस्पिटल्स हैं उनको हम यहाँ पे काउंट करें कि भाई कितने जो है हॉस्पिटल्स हैं, और जो हॉस्पिटल्स हैं वो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। लाइक कोई नर्सिंग होम भी होता है, कोई छोटा सा क्लिनिक भी होता है, या फिर कोई आई हॉस्पिटल होता है, कोई ईएनटी में चला जाता है, या फिर कोई स्किन केयर हॉस्पिटल हो जाता है। तो हमारे पास हमारे एरिया में बहुत टाइप के हॉस्पिटल्स हैं। So we can say the number of various types of hospitals in our locality is the example of day to day life. Clear? Second example, second example भी हम यहाँ पर नोट कर सकते हैं, like number of boys having different heights. यानी कि हम बॉयज़ जो है यहाँ पे उनका यहाँ पर देख रहे हैं कि कितने ऐसे बॉयज़ हैं जिनकी डिफरेंट हाइट है, मतलब कुछ स्मॉल हाइट के हो सकते हैं, कुछ आप ये कह सकते हो कि उनकी हाइट बहुत अच्छी हो सकती है, टॉल हो सकते हैं वो, तो ये भी आपका क्या हो जाता है, एग्जाम्पल है। इसके अलावा आप कोई और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, like you can collect the data, the number of serials entertaining us. So there are many options. Second, classify the data given below a primary और सेकेंडरी डाटा। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ डाटाज हैं, कुछ इंफॉर्मेशंस हैं जिन्हें हमें बताना है कि वो प्राइमरी में आता है या फिर सेकेंडरी में। So first, shoe size of ten students of class nine. Class nine के टेन स्टूडेंट्स के Shoe size. अब आप बताइए, क्या कहीं ये रिकॉर्ड में लिखा होगा कि किस बच्चे के शू का क्या साइज़ है? नो, कहीं नहीं लिखा होगा। तो आपको खुद को मेहनत करनी है, आपको खुद को यहाँ पर अपना माइंड यूज़ करना है। So it's an it's a primary data. Very nice. Second, the blood group of any twenty of your friends. आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उनमें से कोई भी आप ट्वेंटी फ्रेंड्स लीजिए और उनका ब्लड ग्रुप बताइए। तो ये भी आपको कहीं पे नहीं मिलेगा लिखा हुआ, तो इसके लिए भी आपको अपना माइंड यूज़ करना है। So it's also primary data. Third, number of members in the families of your classmates. आपके जो क्लासमेट्स हैं उनकी जो फैमिलीज़ है, उनकी फैमिलीज़ में कितने मेंबर्स हैं, लाइक उनके ग्रैंडफादर है या नहीं है, उनकी ग्रैंडमदर है या नहीं है, या फिर उसके अलावा अंकल, आंटी, कज़न एक्सेट्रा कितने फैमिली मेम्बर्स हैं, इनका भी रिकॉर्ड कहीं मेंशन नहीं होता है। सो ये भी आपका खुद का टास्क है। So it's also primary data. Fourth, marks obtained by thirty students in mathematics test. Mathematics test में जो मार्क्स आते हैं थर्टी स्टूडेंट्स के आपको मार्क्स यहाँ पर लिखने हैं। तो आप क्या करेंगे, आप स्कूल रिकॉर्ड चेक करेंगे जो भी आपके टीचर का रिकॉर्ड है, और वहाँ से इसको नोट कर पाएंगे। So it's secondary data. Next, number of plants planted by hundred schools during Van Mahotsav. Van Mahotsav के टाइम में हंड्रेड स्कूल्स ने मिलकर क्या किए हैं, कुछ प्लांट्स लगाए हैं। तो आप क्या करेंगे, अगर आप खुद इसको देखना चाहेंगे तो आपको क्या करना होगा, हर एक एक जो स्कूल है उसके थ्रू जो भी प्लांट यहाँ पर लगाए गए हैं, या तो आप उनको काउंट करेंगे या एक एक स्कूल जाकर आप क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन लेंगे। तो आप ऐसा तो नहीं करेंगे ना, बल्कि आप क्या करेंगे कि आप पुराना रिकॉर्ड चेक करेंगे, वहाँ पर आपके पास सारा रिकॉर्ड होगा, हर एक स्कूल का होगा, और वो आपके पास जो है कंसर्न्ड जो आपके पास ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास वो रिकॉर्ड मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर जाएंगे और वहाँ से रिकॉर्ड चेक करके अपना जो डेटा है वो कंप्लीट करेंगे। तो इसमें आप हेल्प ले रहे हो, so it's also secondary data. तो नेक्स्ट, अब मैं आपको जाते जाते बोलूँगी क्या कि भाई अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो तो आपको अपनी जो फिजिकल डिस्टेंस है वो सिक्स फीट की कम से कम रखनी ही रखनी है, that is two yards. Okay बच्चा, so bye bye, have a good day, thank you for watching my channel.